Hello everyone, welcome to our channel CreateGhar. आज हम बात करने वाले हैं कि किसी भी कैड फाइल का हम कैसे यूज करते हैं अपने रेविट के अंदर एक जाली डिजाइन को क्रिएट करने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। If you are new to our channel, please like and share the videos and don't forget to subscribe our channel. And please follow us on Instagram and Facebook for more interesting topics and latest updates. अभी जैसा कि आपको यहाँ पे ये मॉडल दिख रहा होगा, तो ये सपोज मैंने एक किचन का मॉडल बनाया हुआ है। यहाँ पे जो आपको लेफ्ट साइड वाला पार्ट दिख रहा होगा, यहाँ पे हम क्रिएट करने वाले हैं अभी जाली डिजाइन को। बाकी राइट साइड वाला जो पार्ट है ये हमारी यहाँ पे क्रिएट हो रखी है ओपनिंग, जो कि अंदर जाने के लिए है। ये हमारा हो गया किचन का पार्ट। अब यहाँ पे जो भी जाली डिजाइन को हमें क्रिएट करना है वो हमें क्रिएट करना है with the help of our CAD file. तो हमें जाना होगा ऑटोकैड के ऊपर। यहाँ पे हमारे पास ये जाली पैटर्न पहले से ही क्रिएट हो रखा है, जो कि मैंने ही क्रिएट करा था अपने यूज के लिए। इसका साइज जो मैंने यहाँ पे दिया था वो दिया था मैंने थ्री बाय थ्री का, यानी कि three feet by three feet का। अगर आप इसके साइज को चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं अपने नीड के अकॉर्डिंग। अगर आप इस जाली पैटर्न को यूज करना चाहते हो अपने किसी भी रेविट प्रोजेक्ट के अंदर, तो सबसे पहला जो वर्क होगा वो होगा आपका इस ड्राइंग को आपको कन्वर्ट करना होगा ब्लॉक के अंदर। ब्लॉक के अंदर हम किसी भी फाइल को कैसे कन्वर्ट करते हैं वो मैं बहुत सारी वीडियोस में पहले भी बता चुका हूं, तो आपको वर्से वही सेम प्रोसेस करना है। डब्ल्यू एंटर, एंटर करने के बाद आपको अपनी फाइल को कहाँ पे सेव करना है, उसको आपको क्या नेम देना है, वो सारी चीजें करने के बाद सिंपली ओके। जो भी हमारी ये डिजाइन है या जो भी हमारा जाली पैटर्न है उसकी ड्राइंग को हमने यहाँ पे कन्वर्ट कर लिया है। ब्लॉक में कन्वर्ट करने के बाद अब हमें जाना होगा अपने रेविट प्रोजेक्ट के ऊपर। उसके बाद अब आपको करना क्या है, आपको जाना होगा यहाँ पे एलिवेशन के ऊपर, जो कि आपको राइट साइड में यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। किसी भी एलिवेशन पे आप जाके ओपन कर सकते हो। सपोज मैं जाता हूँ साउथ एलिवेशन पे, तो साउथ एलिवेशन पे मैंने यहाँ पे दो बार क्लिक किया। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ से इंसर्ट कराना है और उसके बाद आपको जाना होगा इंपोर्ट कैड के ऊपर। इंपोर्ट कैड पे आपको क्लिक करने के बाद सिंपली जाना होगा जहां पे भी आपने अपने ब्लॉक को सेव करा है, जो कि हमने करा है डेस्कटॉप के ऊपर, और हमें यहाँ पे हमारा जो भी ब्लॉक है वो देखने को मिल जाता है। आपको सिंपली उस ब्लॉक को या उस ब्लॉक के फाइल को सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ पे अगर आपका जो पोजीशनिंग का ऑप्शन है, यहाँ पे अगर आपको शो हो रहा है ओरिजिन टू ओरिजिन, जैसा कि यहाँ पे शो होता है नॉर्मली, बट मैंने यहाँ पे पहले से ही सेट कर रखा है सेंटर टू सेंटर में, तो आप भी इसको यहाँ पे सेट कर लो सेंटर टू सेंटर पे, जैसा कि अब यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। सेट करने के बाद प्रीव्यू भी आपको ऊपर राइट कॉर्नर में देखने को मिल जाता है। अब आपको सिंपली प्रेस करना है ओपन। जैसे ही आप ओपन पे क्लिक करते हो तो आपकी जो भी फाइल है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। अभी क्या है, यहाँ पे ये जो पार्ट है ये मैंने ओपनिंग यहाँ पे क्रिएट कर रखी है, यानी कि यहाँ पे कोई भी वॉल बीच में नहीं है। बट अगर आपके केस में यहाँ पे अगर वॉल क्रिएट हो रखी है तो आप यहाँ से जो भी आपका ग्राफिक सेटिंग्स है वो उसको आप वायर फ्रेम पे करके अपनी जो भी डिजाइन है उसको यहाँ पे देख सकते हो। ड्राइंग को इंसर्ट कराने के बाद, अपने ब्लॉक को इंसर्ट कराने के बाद सिंपली थ्री डी व्यू।
थ्री डी व्यू में आने के बाद आपका जो भी डिज़ाइन पैटर्न है वो आपको यहाँ पे कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है। हम यहाँ से लगा लेते हैं फ्रंट व्यू। फ्रंट व्यू लगाने के बाद हमारी जो जाली डिज़ाइन है वो हमें यहाँ पे कुछ इस तरह से देखने को मिल जाती है। अगर हमें इसे मूव कराना है तो वो भी हम यहाँ पे करा सकते हैं। सबसे पहली चीज, यहाँ पे जो भी ब्लॉक आपने इंसर्ट कराया है या जो भी पैटर्न आपने यहाँ पे इंसर्ट कराया है उसको आप अगर डायरेक्ट सेलेक्ट करने की कोशिश करते हो तो शायद वो सेलेक्ट ना हो। तो आपको करना क्या है, आप राइट टू लेफ्ट या left to right pattern use करके किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर सेलेक्ट करते हो तो वो आपका यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा। जैसे कि हमारी जो भी फाइल थी वो सेलेक्ट हो गई, अगर हमें इसे यहाँ पे मूव कराना है तो वो हम यहाँ पे करा सकते हैं। तो सपोज अगर हमें इसे मूव कराना है, हमें इसे मूव करा के लेके जाना है कुछ यहाँ पे। यहाँ पे लेने के बाद अगर आपको इसको एडजस्ट करना है तो आप इसको फिर से ही सेम वही पैटर्न यूज करके इसको सेलेक्ट कर लो और उसके बाद इसको एरो कीज की हेल्प से भी आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो, जो कि मैं यहाँ पे कुछ इस तरह से कर लेता हूँ। हमारा जो पैटर्न था वो हमने यहाँ पे मूव करा लिया। अब हमें यहाँ पे सिंपली क्रिएट करना है जाली डिजाइन को with the help of our block. तो हमने यहाँ पे फ्रंट व्यू लगाया। फ्रंट व्यू लगाने के बाद आर्किटेक्चर में जाएंगे हम, कंपोनेंट और उसके बाद मॉडल इन प्लेस, उसके बाद केस वर्क ओके, जो भी नेम आपको देना है ओके। उसके बाद अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यूज करेंगे एक्सट्रूजन का। तो हमने एक्सट्रूजन को सेलेक्ट किया, यहाँ से सेट अ प्लेन। तो जिस भी प्लेन को आप सेट करोगे उसी के अकॉर्डिंग आपकी जो भी डिजाइन है वो क्रिएट होगी। तो हमें चाहिए बिल्कुल फ्रंट में, तो हमने फ्रंट वाली वॉल को ही अपना जो प्लेन है वो सेट कर दिया। सेट करने के बाद अब आपको यहाँ पे सिंपली सेलेक्ट करना है पिक लाइन को। आप जब भी किसी भी प्रोजेक्ट पे अगर वर्क कर रहे हो और आप वहां पे कोई भी ऑब्जेक्ट या जाली डिजाइन को क्रिएट कर रहे हो, अगर इस मेथड से कर रहे हो तो आपको सिंपली यूज करना है पिक लाइन वाले ऑप्शन को। तो हमने पिक लाइन वाले ऑप्शन को सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद अब आपको सिंपली यहाँ पे करना क्या है, जो भी पैटर्न आपके यहाँ पे ड्रॉ हो रखे हैं आपको उन सभी को सिंपली से सेलेक्ट करते हुए चले जाना है। जैसे कि आप जिस भी लाइन पे अपने एरो को लेके जाओगे वो लाइन यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगी। मैंने इसको सेलेक्ट किया, इसको, इसको, इसको। अब ये क्या है, हमारी जितनी भी लाइंस थी वो यहाँ पे सेलेक्ट हो गई। इसी तरह से आपकी जो भी पूरी डिजाइन यहाँ पे क्रिएट हो रखी है आप सिंपली उसको सेलेक्ट करते हुए चले जाओ। तो मैंने इन दोनों को सेलेक्ट किया। अगर मैं आगे भी सेलेक्ट करता हूँ लाइंस को तो सारी सेलेक्ट होकर हमारे पास आ जाएंगी। तो अभी यहाँ पे जो भी हमारा जाली का पैटर्न था उसका जो हाफ पार्ट था, यानी कि कुछ ये वाला पार्ट हमने पिक कर लिया, यानी कि सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद अब हमें इसको करना है यहाँ पे क्लोज, क्योंकि अगर हम यहाँ पे क्लोज नहीं करते हैं तो जो भी हमारा एक्सट्रूजन का पार्ट होगा वो क्रिएट नहीं होगा। तो यहाँ पे एक एक करके जितना भी जाली का पैटर्न है वो हम यहाँ पे क्लोज कर देंगे ताकि हमारा जो भी एक्सट्रूजन है वो यहाँ पे इजिली क्रिएट हो जाए। जो भी पैटर्न अभी हमने यहाँ पे क्रिएट करा था, यानी कि हमारा जो भी जाली डिजाइन है उसका हाफ पैटर्न हमने यहाँ पे पूरी तरीके से बना लिया है, यानी कि उसको कंप्लीट क्लोज ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया है। अब हमें यहाँ पे करना है कि इसको सिंपली कराना है मिरर, जैसा कि यहाँ पे ऊपर क्रिएट हो रखा है, जिसके लिए हमें यहाँ पे एक रेफरेंस लाइन की जरूरत होगी, यानी कि हमें सिंपली एक लाइन को क्रिएट करना है, तो जो कि हमने यहाँ पे कुछ इस तरह से क्रिएट कर लिया। क्रिएट करने के बाद जो भी पैटर्न हमारा है हम उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद मिरर कमांड और उसको हम मिरर करा लेंगे यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग, यानी कि ऊपर की तरफ हमने इसको मिरर करा लिया। जो भी रेफरेंस लाइन थी हमने उसको कर दिया यहाँ पे डिलीट। डिलीट करने के बाद हमारा पूरा जाली का जो पैटर्न था या जो जाली डिजाइन थी वो क्रिएट होकर हमारे पास आ गई। सिंपली क्लिक क्लिक करने के बाद लेफ्ट साइड में हमें यहाँ पे एक एक्सट्रूजन एंड और एक्सट्रूजन स्टार्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यानी कि हमें जो भी पैटर्न डिजाइन कर रहे हैं उसका कितनी ब्रेथ या कितनी चौड़ाई होनी चाहिए। तो हमें यहाँ पे चाहिए सिर्फ वन इंचेस, तो वन इंचेस हमने टाइप किया और उसके बाद फिनिश मॉडल। जो भी हमारी डिजाइन थी वो हमारी यहाँ पे क्रिएट होके हमारे पास आ चुकी है इतना ईजिली। इसको अगर आपको थोड़ा सा अंदर करना है तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हो। मैंने इसको एडिट इन प्लेस पे करा और उसके बाद मैंने इसको सेलेक्ट किया जो भी हमारा पैटर्न है, और यहाँ से मैं इसको दे देता हूँ approximate minus two inches, minus two inches यानी कि अंदर की तरफ जो भी हमारा एक्सट्रूजन है वो अंदर की तरफ चला जाएगा। और यहाँ से मैं इसको देता हूँ minus one point five inches. ये तो मैं अपने अकॉर्डिंग दे रहा हूँ, आपको यहाँ पे जैसा भी जो भी सही लगता है वो आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। अभी क्या है, जो भी हमारा जाली पैटर्न था वो बाहर की तरफ था, अब क्या है मैंने इसको थोड़ा सा पीछे की तरफ पुश कर दिया, यानी कि अंदर की तरफ कर दिया है। सारी चीजें करने के बाद फ्रंट व्यू, फ्रंट व्यू लगाने के बाद जो भी हमारा जाली पैटर्न है मैं इसको यहाँ पे कर लूंगा सेलेक्ट, और उसके बाद मैं इसको यहाँ पे करा लूंगा मिरर अब लेफ्ट साइड में। तो मैंने इसको मिरर करा लिया लेफ्ट साइड में। जो भी हमारा पैटर्न था वो लेफ्ट साइड में यहाँ पे पेस्ट होकर हमारे पास आ गया। उसके बाद फिर से मैं इन दोनों को सेलेक्ट कर लूंगा और उसके बाद मैं फिर से इनको मिरर करा लूंगा। मैं इनको कॉपी कर लेता हूँ। मैंने कॉपी कमांड पे एक बार क्लिक किया, इसको मैं पिक करूंगा यहाँ से और उसके बाद इसको मैं ला के सिंपली पेस्ट कर दूंगा ऊपर की तरफ कुछ इस तरह से। जो भी हमारा पैटर्न था वो यहाँ पे पेस्ट होके हमारे पास आ गया कुछ इस तरह से। उसके बाद फिर से इन्हीं दोनों को सेलेक्ट, उसके बाद कॉपी कमांड, फिर से इसका वही बेस पॉइंट हम देंगे। बेस पॉइंट कुछ यहाँ पे ला के सिंपली ऊपर की तरफ प्लेस। हमने यहाँ पे क्या किया, सिंपली जो भी हमारा जाली पैटर्न था उसको कॉपी करा और मूव करा के हमने इसको ऊपर की तरफ एडजस्ट कर दिया, यानी कि प्लेस कर दिया। इसके बाद हमने इसको कर दिया फिनिश मॉडल। हमारा जो भी जाली पैटर्न था वो हमारा यहाँ पे क्रिएट होके हमारे पास आ चुका है। अब अगर आपका जो भी CAD फ़ाइल थी, यानी कि जो भी आपने जाली पैटर्न इंसर्ट कराया था, अगर आपको वो डिलीट करना है तो वो आप यहाँ पे कर सकते हो। आपको करना क्या है, सिंपली सेलेक्ट करो अपने पूरे फाइल को, यहाँ से फिल्टर, उसके बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है अपना नेम, जो भी आपका फाइल का नेम था तो वो था हमारा न्यू ब्लॉक, उसको हमने सेलेक्ट कर लिया, ओके, और यहाँ पे सिंपली डिलीट। जो भी पैटर्न था हमारा वो यहाँ पे डिलीट होके हमारे पास आ चुका है। हमारी जो डिजाइन थी वो यहाँ पे कंप्लीट हमारे पास आ चुकी है क्रिएट होके। रियलिस्टिक व्यू हम यहाँ से लगा लेते हैं। हमारा जो जाली पैटर्न था वो हमें यहाँ पे अब कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है। अगर हमें इसके अंदर टेक्सचर्स को भी इंसर्ट कराना है तो आपको करना क्या है, simply click on the jali design, edit in place, क्योंकि ये एक्सट्रूजन से क्रिएट हो रखा है। उसके बाद आपको सिंपली सेलेक्ट करना है अपने पूरे एक्सट्रूजन के पार्ट को, लेफ्ट साइड में हमें यहाँ पे मटेरियल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। क्लिक ऑन द मटेरियल्स यानी कि कैटेगरी, जहाँ पे आपको सारे मटेरियल देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे हमारा जो भी मटेरियल्स का सेक्शन है वो ओपन होके हमारे पास आ चुका है। अभी हमने यहाँ पे कोई मटेरियल जो है वो क्रिएट नहीं करा है, तो मैं यहाँ पे ऐसे ही सपोज इसी को ही कोई भी कलर एक टेक्सचर ऐसे ही अप्लाई कर देता हूँ। तो मैंने इसको सिंपली सेलेक्ट किया, उसके बाद ओके कर दिया। ओके करने के बाद एस्केप, उसके बाद फिनिश मॉडल, उसके बाद मैं यहाँ से लगा लेता हूँ फ्रंट व्यू या किसी भी एंगल पे। अब हमारी जो जाली डिज़ाइन है वो हमें यहाँ पे कुछ इस तरह से देखने को मिल जाती है, जिसको मैंने बताने में थोड़ा सा टाइम लिया। अगर यहाँ पे आप अपने डिज़ाइन को खुद क्रिएट करते हो और उसको लाके इंसर्ट करा के जाली डिज़ाइन को क्रिएट करते हो, आपको यहाँ पे ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है। जाली डिज़ाइन को क्रिएट करने के लिए हमारे पास यहाँ पे बहुत सारे मेथड हैं, जैसे कि टेक्सचर्स की हेल्प से भी हम यहाँ पे जाली डिज़ाइन को क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, एक मेथड हो गया हमारा फैमिली का यूज़ करके, यानी कि अगर हमें यहाँ पे कोई भी जाली पैटर्न को क्रिएट करना है तो हम यहाँ पे फैमिली को क्रिएट करके तब हमारा जो जाली डिज़ाइन है वो हम यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। बट मुझे ये वाला भी थोड़ा सा अच्छा लगता है पैटर्न जो भी है हमारा मेथड है जाली डिज़ाइन को क्रिएट करने का, तो इसलिए मैं इसको यूज़ करता हूँ। तो अगर आपको भी ये सही लगता है तो आप भी इसको यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, क्योंकि इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगने वाला है। और अगर आपको अपनी खुद की डिज़ाइन क्रिएट करनी है तो आप इस तरह से यहाँ पे लाके इसे यूज़ कर सकते हो। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.